आपका फाइदा वो सेल करने में है, that is basically an investment plan, लेकिन जो उस plan को ले रहा है, उसका फाइदा है एक risk plan लेने में, which means कि purely term insurance ले वो, क्योंकि अगर वो एक लाग का premium endowment में दे रहा है, तो उसमें से भी 10,000 रुपे term में जा रहा है, जहां से उसको coverage मिल रही है, risk coverage, तो उसको 10,000 की coverage मिली, यानि 10% या 20% की coverage मिली, बाकी का पैसा invest हो गया, तो what you are saying is, कि term insurance लो purely, जहां पर premium कम से कम जाए, जहां पर कि आपने मानो, अगर आपका budget है एक लाख रुपे साल का, तो आपने 10,000 की term insurance ली, जिससे कि आपको एक करोड का coverage मिल गया, depending upon your age group, और बाकी का जो 90,000 कर दिया, जहां पर भी आपका पैसा कम कटेगा और रिटर्न जादा आएगी, as simple as that, or liquidity रहेगी, whenever I want, I can withdraw the money, that's a big point, liquidity रहेगी, क्योंकि अगर आपने mutual fund में invest किया, तो वो पैसा आपके पास में, आप जब चाहे, विड्रॉ कर सकते हैं, lock-in है भी तो maximum 1 साल का lock-in है, कटा भ में लगा दो, index fund में लगा दो, क्योंकि index fund में क्या है, कि जो charges और भी कम है, mutual fund में अगर 0.5% कटेगा, तो वहां पर 0.1% कटेगा, NPS में तो आपको tax benefit भी मिल रहे है, over and above section 80C and 80D, return भी अच्छी है, return भी अच्छी है, वो तो is as good as any mutual fund only, basically divide कर दो, वो तो एक investment की जो strategy है, वो अलग हो गई, जिसके बारे में अभी हम बात नहीं कर रहे है, but वो अपने अपने एक अलग strategy है, वो उनको अलग से सीखना होगा, कि अब जो एक लाक में से 10,000 तो गया इधर, यानि term insurance में, बाकी थोड़ा बहुत गया health insurance में, वो अभी हम discuss करते हैं, बाकी कि जो पैसा बच है, उनके लिए है, वो प्लान, उसमें tax benefit भी है, और जो return है, वो भी बहुत अच्छी है, तो ऐसे बहुत सारे अलग-अलग avenues है, as far as investment is concerned, और थोड़ा बहुत पैसा stocks में भी लगाया जा सकता है, अभी उसको छोड़ देते हैं, उस aspect को, अभी insurance पे वापिस आते हैं, तो एक हमने बात करी term insurance की, तो आप ये कह रहे हैं कि term insurance ऐसी कराओ, जिसमें terminal illnesses covered है, और plus death covered है, कि अगर in case आपको कुछ हुआ, तो आपकी family को X amount मिल जाएगा, ताकि उनका lifestyle खराब नहीं होगा, क्योंकि अगर आपने कोई ऐसी insurance कराई, जहां पे coverage कम है, तो अगर वो पैसा मिल भी किया, तो उसका कोई फाइदा नहीं है, term insurance का, I think, जो thumb rule है, वो ये है, कि जितना भी आप कमाते हो, अगर वो पैसा जो आया वहां से, आपकी जो family है, आपके BVA, बच्चे है, उन्होंने बैंक में भी डाल दिया, तो उतना उनको भ्याज आ जाएगा, कि उनका lifestyle खराब नही है, ताकि एक लाग में घर पे आएगा, बट एक करोण में एक लाग नहीं आएगा, मेभी दो करोण डालना पड़ेगा, अभी तो rate of interest और कम हो गया है, तो दो करोण डालना पड़ेगा, ताकि मेरे, at least, कुछ हुआ तो लोग फूल तो चड़ा है, पोट पे, अगर पैसा ह पैसा नहीं है, तो लोग फूल भी नहीं चड़ा नहीं है, फूल चड़ाने का पैसा नहीं है, यह दो डाग जोक हो गया, लेकिन I think it's goes well, कई बारना लोगों को hit करना पड़ता है, I think, in the insurance sector, मैंने देखा है, कि जब तक hit ना करो, किसी को डंडा ना मारो, तब तक वो चलते ही नहीं है, उनको समझ नहीं आती है, hit नहीं होती, अच्छा, आप बोलते हैं अपने clients को, कि फोटो पे आप चलाने के पैसे नहीं होंगे, यह कोई मजाक नहीं है, सच है, एक्चुल में family के पास पैसा नहीं होगा, cremation के लिए भी, अगर कहां से लाएंगे वो पैसा, क्योंकि उनके parents को कभी भी ऐसी कड़ी बात किसी नहीं करी जो अभी हम कर रहे हैं, सबने मीठी मीठी बाते करी, अरे नहीं कुछ नहीं होगा, लेकिन हो गया ना, कुछ नहीं होगा नहीं बोलते हैं, वो बोलते हैं कि पहले तू घर में दाल, EMI भर, उसके बाद car ले, car ल investment, वो भी आया है, वो भी आया tax के लिए, section ADC, कि अगर में को भी tax बचाना है, मार्श का मन्त आ गया, अब मार्श का मन्त आ गया, तो क्या करें, तो गवर्मेंट ने बोला है, 25 तो अगर policy लेंगे, तो मेरा 30% tax बचेगा, तो लोगों का जो mindset है, या तो है कि पैसा कमाना है या पैसा बचाना है, या अपने status के ओपर पैसा लगाना है, क्योंकि ये सब किस से related हो गया, बड़ा घर, बड़ी गाड़ी, बड़िया vacations, ताकि social media पर बड़िया photographs आए, ये सब related हो गया status से, lifestyle से, उसमें तो पैसा डालने को लोग तयार है, लेकिन risk नाम की चीज है, जिस अगर देट लगाले, कि एक साल मेरा अच्छा हो गया, मैने इतनी कमाई बड़ गई है, मेरा सब को टीच चल रहा है, नेक्स यर भी अच्छा जाए, और अगर अच्छा नहीं जाए, तो प्रड़िक्शन क्या है मेरे पास, सिर्फ एक दीन अगर साल में सोच ले, प्लान कर अच्छा पराद लेक्शन क्या है, तो यह ब्लान करने के लिए कोई दिन बुरा नहीं है, इसा नहीं है कि आपको बैठ करकी यही सोचते रहना है, बिल्कुल ऐसा है कि हम घर से निकल रहे हैं अपने गाड़ी में तो यह नहीं सोचना है कि गाड़ी पंचर होगी तो क्या ह होगा, बट एक लिस्त तयारी होनी चाहिए, यह कि 99% चांसे कि गाड़ी पंचर नहीं होगी, बट एक प्रसंट है, हम लग उसी कि लिए है, हम लग उसी कि लिए है, सीट बेल्ल क्यों पहनते है, और अगर आप गाड़ी लेते हो, लेकिन वह भी मज़े की बात है, लोग च मुक्सान है, जब कि चलान उनके फायदे के लिए.